ODI world cup के बाद Team India शुरू करेगी अगले साल होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की तैयारी। पांच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज खेलकर ऑस्ट्रेलिया के साथ जो शुरू होने वाली है तेईस नवंबर से यहाँ भारत की सरजमी पे ही। ये पहला टी ट्वेंटी आई का मुकाबला तेईस नवंबर को इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाला है। विशाखापट्टनम में सात बजे से मुकाबले शुरू हो जाएंगे। वही अगर बात करें कि इस मुकाबले के लिए Team India की Playing XI क्या हो सकती है, तो अगर Playing XI पे अगर बात करें तो ओपनिंग हमें करते हुए नजर आ सकते हैं यशस्वी जायसवाल, तो साथ ही ऋतुराज गायकवाड़ जो कि यहाँ पे इस सीरीज के लिए जिन्हें वाइस कप्तान बनाया गया है। तो उसके बाद नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए आ सकते हैं तिलक वर्मा। एशियन गेम्स में भी यही टॉप तीन के बल्लेबाज हमें बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे। और इसके बाद नंबर चार पर कप्तान सूर्य कुमार यादव का खेलना तय माना जा रहा है। तो नंबर पाँच पर ईशान किशन या फिर जितेश शर्मा में से कोई एक बल्लेबाज हमें नजर आ सकता है। दोनों ही जो बल्लेबाज है वो विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी भी संभालते हैं, तो दोनों में से किसी एक को ही यहाँ मौका मिल सकता है। इसके बाद नंबर छः पर फिनिशर का रोल निभाते हुए भी नजर आ सकते हैं रिंकू सिंह द फिनिशर। गेंदबाजी की अब अगर बात करें बल्लेबाजों के बाद तो स्पिन डिपार्टमेंट में अक्षर पटेल और रवि बिश्नोई हमें नजर आ सकते हैं। वहीं अगर पेसर्स की बात करें तो अर्शदीप सिंह, प्रसिद्ध कृष्णा और मुकेश कुमार, इन तीनों को यहाँ पे मौका मिल सकता है। इसी के साथ अब अगर इंडिया की पहले टी ट्वेंटी आई के लिए प्रोबेबल इलेवन की बात करें जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ये पहला टी ट्वेंटी आई का मुकाबला खेलने वाली है, तो ओपनिंग करते हुए यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ नजर आ सकते हैं। वही तिलक वर्मा, उसके बाद सूर्य कुमार यादव, फिर उसके बाद ईशान किशन या फिर जितेश शर्मा में से कोई एक, फिर रिंकू सिंह, फिर अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह, प्रसिद्ध कृष्णा, मुकेश कुमार। ये हो सकती है पहले टी ट्वेंटी आई के लिए इंडिया की प्रोबेबल इलेवन। या फिर अगर इसमें से एक बदलाव हमें देखने को मिल सकता है कि ओपनिंग में गायकवाड़ के साथ जायसवाल की जगह ईशान किशन को भी मौका मिल सकता है, जो कि आईपीएल में भी ओपनिंग करते हैं तो वही टी ट्वेंटी आईज में भी ओपनिंग करते हुए हमें नजर आ सकते हैं। ईशान किशन को अगर लेकिन ओपनिंग में मौका मिलता है या नंबर पाँच पर ईशान या जितेश में से किसी को मौका ना देकर शिवम दुबे को मौका दिया जा सकता है। फिर नंबर पाँच पर शिवम दुबे और नंबर छः पर रिंकू सिंह होंगे। दोनों की जोड़ी हमने देखी है काफ़ी कमाल है एशियन गेम्स भी। तो आयरलैंड दौरे में भी जब दोनों को बल्लेबाजी का मौका मिला था तो दोनों ने पार्टनरशिप बनाकर छक्के चौकों की बरसात कर कर काफ़ी अच्छी जो है जोड़ी बनाई थी, पार्टनरशिप बनाई थी, रन जोड़े थे और टीम को जिताने में अहम योगदान दोनों ने मिलकर दिया था। ऐसे में शिवम दुबे का भी नाम सामने आ सकता है, उन्हें भी मौका मिल सकता है। बाकी आप लोगों को ये Playing XI कैसी लगती है या फिर आप लोगों की Playing XI क्या हो सकती है इस पहले टी ट्वेंटी आई के लिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर Toofan Sports इसको लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।